Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? चलो आज करते हैं स्किन केयर। काफ़ी दिनों से मैंने स्किन केयर नहीं किया है तो सोचा क्यों ना आज किया जाए। तो ये वीडियो स्पेशली मैं बना रही हूँ टीनेजर्स के लिए, जिन्हें प्रॉब्लम आती है कि कैसे हम अपनी स्किन केयर कर सकते हैं, क्या प्रोडक्ट्स यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको एक अच्छा सा फेस वॉश लेके अपने फेस को वॉश कर लेना है, जैसे कि जितनी भी धूल डस्ट गंदगी है ना वो सारी निकल जाए। उसके बाद आपको अपने फेस को वॉश कर लेना है। तो अब मैंने फेस को वॉश कर लिया है, आप देख सकते हो फेस काफ़ी ज़्यादा क्लीन लग रही है। तो फेस को हमें ड्राई नहीं करना है, हम वेट फेस पर ही स्क्रब यूज़ करेंगे। एंड मैं स्क्रब के लिए यूज़ कर रही हूँ बायोटिक का टैन रिमूवल फेस स्क्रब। काफ़ी अच्छा स्क्रब है। फेस पे जितने भी डेड सेल्स है, ब्लैक हेड्स है, वाइट हेड्स है, उसे ये ईजिली रिमूव कर देता है। साथ ही अगर आपको tanning की प्रॉब्लम है तो उसे भी ये काफ़ी अच्छे से रिमूव करता है। एंड आप जब भी अपने फेस पर स्क्रब करते हैं तो आपको बिल्कुल भी हार्श तरीके से नहीं करना है, बहुत ही लाइट हैंड से अपने फेस पर सर्कुलर मोशन में मसाज करना है। साथ ही हमें नोज़ एंड चिन एरिया पे अच्छे से करना है। तो इसके बाद मैं फेस को वॉश कर लूँगी। फेस वॉश करने के बाद आप देख सकते हो मेरी स्किन काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रही है। जितने भी ब्लैक हेड वाइट हेड्स है ना, सारे के सारे रिमूव हो गए। स्किन काफ़ी अच्छी हेल्दी लग रही है, सॉफ्ट लग रही है। नेक्स्ट मैं लगाऊंगी फेस पैक। यह है वी एल सी सी का चारकोल फेस पैक एंड इसे मैं फिंगर से ही लगाऊंगी क्योंकि मुझे फिंगर से लगाना ज़्यादा अच्छा लगता है। इससे इवनली पूरे स्किन पे लग जाती है। एंड रिसेंटली मैंने इस फेस पैक को लगाना स्टार्ट किया है। ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आने लगा है। ये स्किन को काफ़ी अच्छे से डीपली क्लेंस करता है। एंड आपको पिंपल एक्ने की प्रॉब्लम है या फिर आपके स्किन पे स्पॉट्स की प्रॉब्लम है तो इसे ये रिड्यूस करने में काफ़ी हद तक हेल्प करता है। तो अगर आप भी एक अच्छा चारकोल फेस पैक की तलाश में है ना तो आप ज़रूर इसे ट्राई कर सकते हो, आपको ज़रूर ये पसंद आने वाला है।
तो आप
देख सकते हो इसे मैंने पूरे फेस पे लगा लिया है। तो टेन मिनट्स होने के बाद इसे हम वॉश कर लेंगे। तो आफ्टर फेस वॉश आप मेरी स्किन देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा फ्रेश क्लीन हेल्दी लग रही है। सो गाइस आप भी इन स्टेप्स को फॉलो करके एक अच्छी स्किन पा सकते हो। अभी मेरी स्किन काफ़ी बेटर फील हो रही है, आप देख सकते हो। साथ ही आप आफ्टर बिफोर मेरी स्किन देख सकते हो, अभी काफ़ी अच्छी लग रही है। एंड पहले आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा डल ड्राई एंड बिल्कुल भी ग्लो नज़र नहीं आ रही थी। एंड अभी मेरी स्किन काफ़ी ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे जो स्किन केयर का वीडियो है एंड होता है।
ग्लोइंग लग रही है।
एंड आप देख सकते हो आफ्टर स्किन केयर मेरी स्किन कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। ऐसा लगा गाइस ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जाके सब्सक्राइब कीजिएगा एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिलती रहे। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। बाय।